हे लो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Serum Osmolality Test क्या होता है, इसके लक्षान क्या होते हैं, Serum Osmolality Test की Normal Range क्या होती है, ये टेस्ट कैसे होता है, Serum Osmolality Test का Price क्या होता है, पूरी डिटेस जानेंगे इस वीडियो में, तो चलिए शुरू करते हैं 1. Serum Osmolality Test क्या होता है? Serum Osmolality Test ये पता लगाता है कि सीरum में chemical और electrolytes विशेश कर sodium कितने मातरा में घुल पा रहा है सीरum खून का द्रव विभाग होता है जो खून से कोशिकाओं और clotting protein निकालने के बाद बच्चता है शरीर में homeostasis बनाए रखने के लिए शरीर की कोशिकाओं के ठीक प्रकार से कारे करने के लिए पानी वा electrolytes का एक सही संतुलन होना आवश्यक होता है ये टेस्ट शरीर में पानी और रसायन के संतुलन की जाच करने के लिए किया जाता है डॉक्टर्स इस टेस्ट की सलाह उन इस्थितियों में देते हैं जब उन्हें लगता है कि आपका ये संतुलन बिगड़ गया है इसके लक्षण कुछ इस प्रकार हैं जैसे दौरे और कोमा, ADH संबंधी समस्याएं, पानी की कमी, हाइपो नेट्रेमिया एक इस्थिति है जिसमें सोडियम की कमी के कारण शरीर द्रव को बचा कर रखता है हाइपो नेट्रेमिया के निम्न लक्षण जैसे सिर्दर्द, उल्टी और जी मिचलाना, ठकान, मती भ्रम, चिर्चिडापन, बेचैनी, मानस्पेशियों की कमजोरी, अकडन, या एठन, बेहोशी या दौरे, आदी समस्याएं हो सकती है अब आईए जानते हैं सीरम ओस्मोलालिटी टेस्ट की नॉर्मल रेंज क्या होती है एडल्ट्स में इसकी नॉर्मल रेंज 275 से 295 के बीच में होती है चिल्ड्रेंस में इसकी नॉर्मल रेंज 275 से 290 के बीच में होती है सीरम ओस्मोलालिटी टेस्ट कैसे होता है इस टेस्ट को करवाने के लिए बलड सेंपल की आवशक्ता होती है इस टेस्ट को करवाने से पहले अगर आप किसी प्रकार की मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसके बारे में डॉक्टर को जरूर बताएं और डॉक्टर से पूरी जानकारी करने के बाद इस जाच को करवाएं अब आईए जानते हैं सीरम ओस्मोलालिटी टेस्ट का प्राइज क्या होता है Serum Osmolality Test का प्राइज 400 रुपीज से 800 रुपीज के बीच में हो सकता है So friends, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया Serum Osmolality Test क्या होता है, इसके लक्षन क्या है, इसकी नॉर्मल देंज क्या है, ये टेस्ट कैसे होता है Serum Osmolality Test का प्राइज क्या है, मैं उम्मीद करता हूँ, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अपने friends के साथ शेयर कीजिए Thanks for watching this video